Hi everyone, this is Pawan Sharma. चलिए मार्केट को कल के एनालाइज करते हैं, देखते हैं कल कैसा परफॉर्म करेगा। कल जब हम nifty के एनालिसिस कर रहे थे तो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि nifty आराम से 80 से लेके 100 पॉइंट के गैप अप के साथ में दिन की शुरुआत करेगा। रीजन बीइंग 130 के अराउंड, अ, 26 130 के अराउंड हमारे पास रेसिस्टेंस अवेलेबल था। लेकिन आज क्या हुआ, nifty ने क्या किया, फ्लैट ओपन किया। हाँ, हालांकि वो जो 80-100 पॉइंट का मूव था वो आराम से उसने लिया, ओपन करने के बाद देखिएगा आराम से। उसके बाद में काफ़ी लंबे टाइम तक इस जोन को होल्ड किया, क्योंकि इसी जोन पे मैक्सिमम कॉल राइटर थे। और उसके बाद में once again just like the last hour, जो आजकल का ट्रेंड बन गया है, जितने भी हमारे यहाँ पर कॉल राइटर थे, इनफैक्ट उसके बाद में जब लगने लगा कि यहाँ पर इतना ज़्यादा मोमेंटम नहीं आएगा तो 26,200 पे राइटर शिफ्ट हो गए थे, because वहाँ भी अच्छा प्रीमियम देखने को मिला। और फिर वंस अगेन टारगेट बाइंग करके उन स्टॉप लॉसेस को हिट किया गया और हाई बनाया 26,250 का। अगर मैं आपको एक चीज़ दिखाऊं यहाँ पर, अगर आप देखिएगा ध्यान से, ये मैं आज का अगर मार्केट दिखाता हूँ तो मार्केट में लूजर्स की तरफ ध्यान दीजिएगा। लूजर्स में अगर आप चेक करेंगे तो लूजर्स में देखिए micro cap, small cap, small cap, सारे स्मॉल कैप मोमेंटम। अगर आप, अ, गेनर में भी चेक करेंगे तो गेनर में भी आप देखेंगे कि जो हमारे मिड कैप हैं वो ऑलमोस्ट फ्लैट हैं। अगर नीचे लेके आता हूं मैं, in case you can find it, देखिएगा मिड कैप देखिए ऑलमोस्ट 0.1, 0.1, जितने भी हमारे मिड कैप थे तो ऑलमोस्ट फ्लैट रहे। ये इंडिकेशन है दैट जो टारगेट बाइंग हो रही है वो सिर्फ लार्ज कैप के अंदर हो रही है। अब देखिए लार्ज कैप रिटेल ट्रेडर्स के पोर्टफोलियो में ज़्यादातर नहीं होते हैं, because large cap का जो प्राइस है वो ऑलरेडी काफ़ी, अ, मोमेंटम ले चुका होता है, या फिर जो हमारे कुछ ऐसे पीएसयू वाले लार्ज कैप होते हैं उनके अंदर फिर वो प्रॉफिटेबिलिटी नहीं बनती, because PSU में क्या होता है ना, गवर्नमेंट का कंट्रोल बहुत ज़्यादा रहता है, पॉलिसीज कभी भी चेंज हो जाती है, कभी भी कोई नई अपडेट आ जाती है। तो उसको देखते हुए हम रिटेल ट्रेडर्स ज़्यादातर जो हमारे पोर्टफोलियो में रहते हैं वो स्मॉल कैप रहते हैं या फिर हमारे पास मिड कैप रहते हैं। तो इस चक्कर में क्या होता है कि आजकल हमारा पोर्टफोलियो नेगेटिव में ही चल रहा है। इनफैक्ट अगर आप देखेंगे तो 200 पॉइंट से ज़्यादा का राइज nifty ने दिखाया है, banknifty ने दिखाया है, लेकिन पोर्टफोलियो अगर बात करें तो पोर्टफोलियो नेगेटिव में है। एंड में मैंने चेक किया था तो लगभग हमारा 0.2% के आसपास का नेगेटिव में था। तो ट्रेडर तो बिल्कुल खुश नहीं है। तो ये जो स्पेसिफिक बाइंग हो रही है, स्पेसिफिक बाइंग तब किया जाता है जब मार्केट में एक यूफोरिया बनाया जाता है। अगर मैं आपको यहाँ दिखाता हूँ कुछ चीज़ें, कल हम क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं, कल वापस से nifty गैप अप के साथ में शुरुआत करेगा दिन की, मतलब कुछ नहीं तो आपको 40-50 पॉइंट का गैप अप मिलेगा। रीजन बीइंग जब इस तरह के गैप अप आते हैं, जो ये मोमेंटम चलता है और, अ, हमारे एक्सपायरी के बाद में जब इतनी स्ट्रांग क्लोजिंग रहती है तो नए कॉन्ट्रैक्ट हमारे बनते हैं, जिसको आप कह सकते हैं, अ, इसको बेसिकली हम कहते हैं, अ, रोल ओवर। तो जब रोल ओवर होता है तो रोल ओवर अगर हमारा 3 मंथ्स का रोल ओवर माना जाता है, अगर रोल ओवर बहुत ज़्यादा होता है तो मार्केट में थोड़ा सा प्रेशर रहता है, लेकिन अगर रोल ओवर थोड़ा सा शांत रहता है ना तो मार्केट के लिफ्ट होने के चांस ज़्यादा होते हैं। तो एज पर रोल ओवर मार्केट का रोल ओवर थोड़ा सा शांत है, बहुत ज़्यादा एग्रेसिव रोल ओवर नहीं हुआ है।
तो जब मार्केट थोड़ा सा ठंडा होता है ना और रोल ओवर थोड़ा सा कम होता है तो मार्केट में कभी कभी उस ठंडेपन की वजह से हमें काफ़ी अच्छा राइज देखने को मिलता है। उसके अलावा अगर मैं एक चीज़ और यहाँ पर दिखाऊंगा, ये हमारे पास वीकली टाइम फ्रेम है। तो वीकली टाइम फ्रेम पर मैंने 2022 जून में एक पिच फॉक लगाया था और उसके बेसिस पे जो हमारा टारगेट निकल के आ रहा था वो टारगेट आज हिट हो गया है। अगर आप देखेंगे ये हमारा टारगेट यहाँ पर था, तो ये लाइन हमारा यहाँ पर हिट हुआ है। अब इसके ऊपर गया तो हमारे पास अगला टारगेट क्या निकल के आता है, लेट मी जस्ट चेक। यहाँ पर हिट हुआ है तो विच मीन्स हम मैक्सिमम एक्सपेक्ट कर सकते हैं समवे क्लोज टू 300 320 तक का आ, कल का हमारा टारगेट रहेगा। लेकिन इस लाइन के ऊपर अगर क्लोजिंग देना शुरू किया तो nifty फिर रुकेगी नथिंग लेस देन 25,700। ये हमारा पिचफॉक है, ये वीकली टाइम फ्रेम में आज शो कर रहा हूँ। इसके ऊपर इसको थोड़ा सा और डीपली एनालाइज करेंगे, अभी तो कल के लिए कर रहे हैं। इसके ऊपर रुकेगा तो डेफिनेटली आपको जो अब, अगला टारगेट देखने को मिलेगा वो 27,500 का मिलेगा। लेकिन अगर इमीडिएटली कल की बात करें तो कल आपको आराम से 250 से लेके 260 का ओपनिंग मिलेगा और जैसे ये राइज आपको देखने को मिल रहा है तो आराम से कुछ नहीं तो 350 से लेके 400 पॉइंट का आपको ट्वेंटी सिक्स फोर हंड्रेड का पॉइंट का आपको टारगेट भी देखने को मिल जाए कल ही, जिस तरह से हमारा रोल ओवर सारा डेटा चल रहा है। तो आपको कल के लिए क्या करना है, जितने भी आपका पोजीशन है उन सब में बाइंग बनाए रखनी है। देखिए हमारे पास में नई फ्रेश बाइंग तो आ नहीं रही है, तो बेटर है जो हमारे पास इस वक्त जो पोर्टफोलियो में स्टॉक है या फिर जो हमारे पास पोजीशन है होल्ड करके कंटिन्यू कीजिएगा। एटलीस्ट जब तक हमारा मार्केट 25,800 के ऊपर है तब तक आप उनको होल्ड कर सकते हैं। और अगर इमीडिएटली कल के लिए बात करें तो देखिए ये जो हमारा लाइन आ रहा है ग्रीन लाइन, ये ग्रीन लाइन अपने आप में एक रेसिस्टेंस की तरह निकल के आएगा और ग्रीन लाइन के ऊपर अगर मार्केट अपने आप या nifty अपने आप को होल्ड कर लेता है तो फिर आपको एक फर्दर राइज देखने मिलेगा जो आराम से हो सकता है कल या मंडे तक आपको 26,500 के लेवल भी दिखा देगा, बिकॉज ये काफ़ी दूर नहीं रहा। तो हमारे पास अगर इमीडिएटली चेक करता हूँ तो दिस इज कमिंग अराउंड 300 के आसपास। तो हम क्या करेंगे, हमारे पास में एक जो ऑप्शन वो ये है दैट हम 26,250 से लेके 260 के ऊपर या तो गैप अप ओपन करके सपोर्ट लेके वापस राइज करेगा, या फिर थोड़ा सा नीचे आके इनको हिट करके वापस राइज करेगा, या फिर नीचे थोड़ा सा ओपन करके और होल्ड करके राइज करेगा। तीनों कंडीशन में आप इन्हीं लेवल के ऊपर जाकर अपना कॉल बाय कीजिएगा। अब हमारे पास में एक्सपायरी ऑलमोस्ट एक हफ्ते बाद है, तो 400 पॉइंट का आप यहाँ पर अपना ओटीएम जाकर कॉल सेल कीजिएगा हेज करने के लिए। और इसके ऊपर होल्ड कर लिया तो डेफिनेटली आपके पास जो टारगेट निकल के आएंगे वो रहेंगे 350 से लेके 400 के टारगेट। अब धीरे धीरे टारगेट बढ़ जाएंगे बिकॉज nifty का प्राइस भी बढ़ता जा रहा है ना। तो अब अगर आप चेक करेंगे तो 250 पॉइंट ही हमारे पास में आराम से 1% होगा। तो अगर इसको चेक करेंगे तो 150 वाला हमारा कॉन्सेप्ट थोड़ा सा डल रह जाएगा, तो हमें 200 के टारगेट पे जाना पड़ेगा। तो आराम से अगर देखेंगे तो 450 के टारगेट भी आराम से आपके अचीव हो जाएंगे। तो 450 से 500 बहुत दूर नहीं रहा। और इन केस ऐसा होता है कि ये लाइन आपका होल्ड नहीं कर पाता, नीचे गिरना शुरू करेगा, तो यहाँ पर दो पॉसिबिलिटी बनती हैं। पॉसिबिलिटी नंबर वन कि हमारा मार्केट 300 के ऊपर जाता है और वापस गिरना शुरू करेगा, तो जब वापस नीचे गिरेगा तो 280 के ब्रेक होने के बाद आप अपना पुट बाय करेंगे। पहला टारगेट रहेगा आपका यहाँ पर 150 के अराउंड और सेकंड टारगेट रहेगा 26,100 का, जहां पर अभी इमीडिएट सपोर्ट अवेलेबल है। और यहाँ भी हेज करने के लिए 400 पॉइंट का आप यहाँ पर अपना पुट ओटीएम जाकर सेल करेंगे। और दूसरी कंडीशन होगी जहां पर मार्केट फ्लैट ओपन करेगा, तो अगर फ्लैट ओपन करता है तो आप 26,180 के ब्रेक होने के बाद अपना पुट बाय कीजिएगा, जिसमें आपका पहला टारगेट 26,050 का रहेगा और सेकंड टारगेट आपका 26,000 का रहेगा। और वन सेकेंड हेज तो आपका सेम ही रहेगा। और यहाँ पर ये जो ब्रेक होगा ये इस लाइन को ड्रॉ करके रखिएगा, इसके ब्रेक होने के बाद इस पर हिट करे, रेसिस्टेंस फेस करे, तब फॉल करे, तभी आपको ट्रेड लेना है, अदरवाइज चुप करके बैठिएगा। और अगर मैं आपसे इस टाइम ओवरऑल बात करूं तो मार्केट स्ट्रांग है, बुलिश है और सारे के सारे जितने फैक्टर्स हैं इस टाइम पे ये इंडिकेट करें कि मार्केट में सेलिंग अभी कहीं भी नजर नहीं आ रही है। और जो भी यहाँ लेवल्स डिस्कस करेंगे ये बाय सेल रिकमेंडेशन नहीं, कोई भी ट्रेड अगर आप लेते हैं तो एक बार अपने फाइनेंशियल एडवाइजर को सलाह कीजिएगा। और ये आउटलुक रहेगा हमारा nifty के अंदर। हमारा अगला इंडेक्स रहेगा banknifty. banknifty में हम लास्ट वीक से एक बात बोल रहे थे कि banknifty अगर अपने आपको 54,000 के ऊपर होल्ड कर लेता है तो banknifty में जो आगे का टारगेट हमें नजर आ रहा है, जैसे भी हम 26,500 की बात करें तो यहाँ पर 56,000 नजर आ रहा है और इसके ऊपर 58 नजर आ रहा है। इनफैक्ट मैं ये कहूँगा कि nifty में फिर भी रिट्रेसमेंट बेसिस पे nifty ने उस जो लेवल्स ने साथ छोड़ दिया है, बट banknifty में रिट्रेसमेंट बेसिस पे ये लेवल हमें क्लियर नजर आ रहे हैं। और ट्वेंटी फोर्थ ऑफ सितंबर से लगातार उस लेवल को होल्ड भी किया जा रहा है, उसी के आसपास ट्रेड भी किया जा रहा है। तो ये लेवल अभी हमारे लिए मैक्सिमम सपोर्ट की तरह निकल के आ रहा है। तो आप ये कह सकते हैं कि जब तक फिफ्टी थ्री एट हंड्रेड के ऊपर हमारा banknifty है तो अगर आपके पास कोई बैंकिंग स्टॉक है आप उनको होल्ड करके रख सकते हैं। स्पेसिफिकली मैं कहूँगा पीएसयू और प्राइवेट बैंक्स के अंदर, और माइक्रो कैप और स्मॉल कैप का भी कोई ठिकाना नहीं है, उनमें जैसे आपकी होल्डिंग उनमें बना के रखिएगा। तो यहाँ पर अब हमारे पास कोई नई फ्रेश बाइंग आएगी, वो आएगी 54,500 के ऊपर। तो कल अभी हम बात कर रहे थे ना nifty में गैप अप ओपनिंग की, तो ये भी पॉसिबल है कि यहाँ पर भी हमें गैप अप ओपनिंग मिलेगी, बिकॉज ऑफकोर्स यहाँ भी रोल ओवर हुआ है। तो पहले 15-20 मिनट में जो भी ऊपर नीचे बनेगा तो आप क्या करेंगे, 15 मिनट ORB यूज करेंगे। और अगर 15 मिनट ORB हमारा यहाँ पर इसके ऊपर नजर आ रहा है, मतलब जो हमारा ये बनेगा ना ये हाई, हाई अगर यहाँ पे दिखता है आपको 54,500 के ऊपर, एक शानदार बाय बनेगा, इसको होल्ड कर लेता है, तो आप यहाँ पर अपना कॉल बाय कीजिएगा, 500 पॉइंट ऊपर जाकर OTM पर हेज कीजिएगा। पहला टारगेट रहेगा 700 और दूसरा टारगेट रहेगा आपका 850 का। इन केस ऐसा होता है कि नहीं नहीं ये नीचे की तरफ जाता है और नीचे का लेवल हमारा फिक्स होता है, इसके बीच में मत ट्रेड कीजिएगा, और नीचे का लेवल हिट करता है 54,300 को, तो हमारा पुट बाय बनेगा। पहला टारगेट रहेगा 54,100 और दूसरा टारगेट आपका रहेगा 54K का। और यहाँ पर भी आप 400 या 500 पॉइंट का नीचे आकर अपना पुट सेल कीजिएगा फॉर हेज, और ये आउटलुक रहेगा हमारा banknifty के अंदर। हमारा अगला इंडेक्स रहेगा mid cap Nifty. Mid cap Nifty और स्मॉल कैप दोनों नेगेटिव में ट्रेड कर रहे थे। मिड कैप ने तो फिर भी ऑलमोस्ट फ्लैट पे क्लोज कर लिया, बट स्मॉल कैप तो नेगेटिव में ही रहा। तो मिड कैप में अगर ये बाइंग आई है तो ये बाइंग कंटिन्यू रहेगी और ये बाइंग कंटिन्यू रहेगी इसके रेसिस्टेंस लेवल के ऊपर। तो हमारे लिए 13,300 का जो रेसिस्टेंस था, इससे पहले भी हमने देखा है, इसी के ऊपर जाकर हम अपना कॉल बाय करेंगे। और यहाँ पर अब आपके पास 3 दिन बचे हैं, तो अगर आपको थोड़ा सा बड़ा आउटलुक लेके चलना है तो करंट मंडे छोड़ के नेक्स्ट मंडे का लेंगे। तो अगर नेक्स्ट मंडे लेते हैं तो आप यहाँ पर 300 पॉइंट का आउट ऑफ मनी जाकर कॉल सेल करेंगे, और अगर इमीडिएट मंडे का लेंगे तो 200 पॉइंट का ओटीएम जाकर अपना कॉल सेल करेंगे। पहला टारगेट 400 और 450 के टारगेट के लिए यहाँ पर आप बाय कर सकते हैं। और अगर ये फर्दर फॉल करता है नीचे तो अगर आप चेक करेंगे तो लगातार इन्हीं लेवल पे आके हिट करके तब नीचे गिरता है, तो यहाँ पर बाउंस बैक करके ऊपर भाग जाता है। और ये लेवल है थर्टीन टू थर्टी का लेवल, ये ब्रेक हो गया तो आपके पास 130 और 100 के टारगेट के लिए आप यहाँ पर अपना पुट बाय कर सकते हैं। और यहाँ पर वंस अगेन सेम कंडीशन रहेगी आपकी हेजिंग के लिए, और ये रहेगा हमारा आउटलुक इन मिड कैप। चलिए अब कुछ स्टॉक्स के चार्ट्स को भी स्टडी कर लेते हैं। अभी हम बात कर रहे थे ना कि सिलेक्टिंग बाइंग हो रही है, तो आज हमारे पास बाइंग हमें देखने को मिला मेटल्स के अंदर, ऑटो के अंदर और कहीं ना कहीं थोड़ा सा प्राइवेट बैंक्स के अंदर। तो हमने क्या किया है, ऑटो सेक्टर का एक स्टॉक पिक किया है टाटा मोटर्स। यहाँ पर टाटा मोटर्स में जो रेसिस्टेंस है वो 1000 के ऊपर है, तो अगर ब्रेकआउट आएगा तो इसी लेवल के ब्रेक करने के बाद आएगा, तो उसके बाद 10, 20 या हो सकता है 25 के टारगेट के लिए आप बाय कर सकते हैं with a stop loss of 8 point. और अगर फर्दर फॉल करेगा तो आप क्या कीजिएगा, 30 मिनट टाइम फ्रेम पर जितने भी रिसेंट लो बने हैं उनको ऐसे कनेक्ट कीजिएगा, और जब ये नीचे गिरेगा तो ये आई थिंक आपके पास 988 का लेवल मिलेगा। इसके ब्रेक होने के बाद आप अपना आ, सेल कर सकते हैं। तो 978 और 970 के टारगेट के लिए with stop loss of 8 point in Tata Motor. अगला हमारे पास रहेगा हिंडाल्को। हिंडाल्को मेटल सेक्टर है, तो यहाँ पर हमने इसको पिक किया है। रिसेंटली हिंडाल्को ने ब्रेकआउट किया था, उसके बाद देखिए वहीं सपोर्ट लेके बाउंस बैक आज वहीं से किया है। और अब क्या हो गया है, जो ये हमारा राउंडिंग बॉटम बना है उसी का लेवल हमारे लिए काइंड ऑफ सपोर्ट बनेगा। तो ये फर्दर राइज करेगा तो हमारे पास में अभी हाई क्या बनाया है, 735 का हाई है, तो हम 740 के ब्रेक होने के बाद में यहाँ पर अपना बाय इनिशिएट करेंगे। टारगेट रहेगा 747 एंड 755 का। और नीचे गिरता है तो हमारे पास देखिए यहाँ पर जो सपोर्ट निकल के आ रहा है, जो प्रीवियस हमारा हाई है वो 730 का है, तो इसके नीचे जाता है तो 723 एंड 716, 715 के टारगेट के लिए, और यहाँ पर 5 रुपए का अपना स्टॉप लॉस यूज कीजिएगा। और ये रहेगा हिंडाल्को। अगला हमारे पास रहेगा एसबीआई। देखिए पीएसयू बैंक है, हो सकता है इतनी अच्छी मोमेंटम हमें यहाँ देखने को ना मिले, बट ये एक आइडियल कैंडिडेट है। अगर आप चेक करेंगे यहाँ पर आपको ये लाइन आपको यहाँ ड्रॉ कर देंगे तो you will get your resistance. Current closing हमारे पास में है इस टाइम पे विच इज 802 का, और जो ये ब्रेकआउट आपको मिल रहा है ये वाला, ये है 805 का। तो 805 के ऊपर अगर आप बाय करते हैं तो 813 और 820 के टारगेट के लिए 6 रुपये का स्टॉप लॉस लेकर आप बाय कर सकते हैं। इन केस ये वापस नीचे गिरेगा तो देखिएगा यहाँ से पहले भागा है, यहाँ पर उसने सपोर्ट लिया है, तो ये कहाँ मिल रहा है आपको 796 का। ये ब्रेक करके नीचे आता है तो आपके लिए 788 और इसके नीचे गिरता है तो 770 से लेके 782 का आपका, 772 का आपका सेकंड टारगेट रहेगा, स्टॉप लॉस 6 पॉइंट का रहेगा। तो ये रहेगी हमारे एनालिसिस कल के लिए। मिलेंगे अगली वीडियो में, until then take care guys, bye bye.